अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to another video. Hope you guys are all well. So guys, अगर आपको cloudflare के अंदर dns record setup करना नहीं आता है, जो कि कुछ सब्सक्राइबर्स के कमेंट्स मैंने लास्ट टाइम रीड किए हैं, जिसमें काफ़ी लोगों के dns record के अंदर इश्यूज आ रहे थे, उनकी साइट जो है वो ओपन नहीं हो रही है, उनकी साइट्स के ऊपर dns record setup करने का मेथड नहीं पता चल रहा है कि cloudflare जब आप क्रिएट कर लेते हैं तो उसके अंदर ऑटोमेटिकली cloudflare आपका dns record तो ऐड कर देता है, लेकिन समटाइम्स वो नहीं भी ऐड करता है, तो आप उसको मैनुअली किस तरह लगा सकते हैं, जो कि बहुत ईजी सा मेथड है। मैं आपको आज की वीडियो के अंदर कंप्लीट शेयर करने लगा हूँ, तो वीडियो को आपने अंत तक ज़रूर देखना है। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। सो गाइस, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी cloudflare ओपन किया हुआ है, एक अकाउंट ओपन किया है जिस पे मैं आपको ये मेथड शेयर करूंगा कि dns record के अंदर आपने कौन कौन सी सेटिंग्स करनी होती हैं, जिसके बाद आपकी साइट पे जो भी एरर आ रहा है, Origin एरर आ रहा है या फिर 402 का एरर आ रहा है या 502 का एरर आ रहा है या फिर साइट ही बिल्कुल शो होना बंद हो गई है, तो इसको आप किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। इन सभी का एक ही सोल्यूशन है जो मैं आपको cloudflare के अंदर शेयर करने लगा हूँ dns record में। वो सेम सेटअप आप करेंगे तो आपका इशू भी इजीली सॉल्व हो जाएगा। ये स्पेशली वीडियो उन सभी के लिए बना रहा हूँ जिनको dns record के अंदर सेटिंग करनी नहीं आती है। बहुत ईजी सा मेथड बताऊंगा ताकि आपको ईजिली समझ भी आ सके। एंड यहाँ पे अब आप देख सकते हैं मैंने cloudflare ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है। अब यहाँ पे मैंने एक साइट ओपन किया है, इस पे आपने आ जाना है dns record में। जब आप cloudflare का सेटअप कर लेते हैं तो सेटअप के दौरान आपको cloudflare ऑटोमेटिकली dns record का सेटअप करके दे देता है, जिसमें से बहुत सारे स्टेप्स जो होते हैं वो रॉन्ग होते हैं और सही तरीके से सेटअप नहीं हुए होते। तो आपको क्या करना होता है, उनको सभी को डिलीट कर देना होता है। डिलीट करने के बाद आपको मैनुअली इसको दोबारा से सेट करना होता है। मैंने पहले भी वीडियोज़ के अंदर यही मेथड्स शेयर किए हैं, लेकिन dns record के अंदर कुछ सब्सक्राइबर्स को ये इश्यूज फेस करने पड़ते हैं, उनको समझ नहीं आ रही होती है कि dns record के अंदर सेटिंग कौन कौन सी करनी है। तो अब मैं आपको जस्ट ये सेटिंग्स बताऊंगा कि आपने dns record में क्या क्या ऐड करना होता है जिससे आपकी साइट जो है वो हंड्रेड परसेंट लाइव हो जाएगी। अभी के लिए एक साइट है, ये ऑलरेडी ओपन हुई हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं इसको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं साइट जो है ऑलरेडी ओपन है, लेकिन मैं इसका dns record टोटली तौर पे डिलीट करने लगा हूँ ताकि आपको मैं दोबारा से करके दिखाऊँ, आपको भी आइडिया हो सके। मैं यहाँ पे ये कंप्लीट डिलीट करता हूँ, यहाँ पे मैं डिलीट लिख देता हूँ। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको भी कुछ इस तरीके से dns record dns record का डैशबोर्ड शो होगा, जिसके अंदर आपको कुछ भी सेटिंग वगैरह शो नहीं होगी और ना ही आपको ऑटो dns ऐड करने का ऑप्शन आ रहा होगा कि अगर आपको नहीं करना आता तो आप ऑटो dns record जो है वो ऐड कर सकें। तो ये आपको किस तरीके से मैनुअली ऐड करना है वो मैं आपको मेथड शेयर कर देता हूँ। जस्ट आपको कुछ ही पॉइंट्स को फोकस रखना है, उसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पे अब आप देख सकते हैं मैंने साइट के dns record हटा दिया, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं site can not be reached आ रहा है, जो कि ये साइट के ऊपर एरर आ गया और साइट जो है बंद हो चुकी है। अब हम इसको दोबारा से रीओपन कैसे करेंगे, मैं आपको यहाँ पे मेथड शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले तो आपने dns record पर आ जाना है एंड यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो dns record ऐड करने से पहले आपको ये याद रखना है कि cloudflare नेम सर्वर्स आपके DOMAIN प्रोवाइडर के अंदर ऐड होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे टू नेम सर्वर्स मिल जाते हैं cloudflare के। ये आपने बेसिकली ऐड करने होते हैं अपनी DOMAIN प्रोवाइडर में। DOMAIN प्रोवाइडर पर आएंगे, यहाँ पर मैंने गोडैडी का अकाउंट ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है एंड आपने यहाँ पे dns record पर आ जाना और यहाँ पे आपने नेम सर्वर्स के ऑप्शन पर आ जाना है। आपको किसी भी DOMAIN प्रोवाइडर के अंदर नेम सर्वर्स का ऑप्शन लाजमी मिलेगा। तो उसमें जाने के बाद आपने सिंपली यहाँ पे चेंज नेम सर्वर्स पर क्लिक करना है एंड आपने यहाँ पे कस्टम नेम सर्वर्स ऐड कर लेने हैं जो कि आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों नेम सर्वर्स आपने फर्स्ट ऑफ ऑल ऐड कर लेने हैं। उसके बाद आपने नेक्स्ट क्या करना है, यहाँ पे आपने आ जाना है dns record में। अब आपको मैं ये मेथड बताता हूँ, सिंपल सा प्रोसेस है, इसके अंदर कोई भी मैनुअल सेटिंग्स करने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है। यहाँ पे आपने ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करना है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो यहाँ पे आपने ए रिकॉर्ड ऐड करना है, उसके बाद आपने सेकंड ए रिकॉर्ड ऐड करना है, उसके बाद फोर ए रिकॉर्ड ऐड करना है, उसके बाद आपने ऐड करना है C name record and then आपने यहाँ पे एन एस रिकॉर्ड ऐड कर लेना है, उसके बाद आपने ऐड कर लेना है टी एक्स टी। ये सभी आपने ये याद रखने हैं, ये आप इसका बेशक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, मैं आपको आगे चल के प्रोसेस शेयर कर देता हूँ। तो इसको ऐड करने के लिए आपने क्या करना है, कॉपी पेस्ट ही करना है वर्क। आपने अपनी HOSTING ओपन कर लेनी है। अगर आपकी होस्टिंगर की HOSTING है तो बहुत ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि सेम एज इट इज़ आपने ये फॉलो कर लेना है। एंड आपने यहाँ पे क्या करना है, अपनी HOSTING इसी तरीके से ओपन करनी है। ओपन करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे साइड बार के अंदर एंड आपको यहाँ पे एडवांस का ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर आपने आ जाना है एस एस एच एस एस, यहाँ पे आपको शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे एंड आपको यहाँ पे I P मिल रहा है, जो आपने डिटेल के अंदर आना है एस एस एच एस एस में, तो यहाँ पे आपको I P मिल रहा है। ये आपने सिंपली I P कॉपी करनी है। ये I P कॉपी करने के बाद आप अपने cloudflare पर आएंगे एंड आपने यहाँ पे first of all A record add करना है। ए पर क्लिक करेंगे, नेम के अंदर आपने at the rate of add कर देना है। उसके बाद आपने I P के अंदर ये कोड पेस्ट कर देना है जो आपने कॉपी किया है। पेस्ट करने के बाद आपने सेव पर क्लिक कर देना है। फर्स्ट हमारा यहाँ पे ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है। सेकंड भी सेम एज इट इज़ आपने दोबारा से ऐड करना है। ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करेंगे, टाइप ए ही आपने सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने नेम के अंदर लिखना है एफ टी पी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऐड करने के बाद आपने यहाँ पे आई पी फोर के अंदर भी यही सेम कोड पेस्ट करना है जो आपने अभी कोड पेस्ट किया था। उसके बाद सेव पर क्लिक कर देना है। दो स्टेप्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ पे आ जाता है थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप के अंदर आपने ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करना है। यहाँ पे अब आपने ए रिकॉर्ड की जगह फोर ए रिकॉर्ड्स ऐड करने हैं। जैसे आप ये फोर ए रिकॉर्ड्स सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपने नेम के अंदर एट द रेट ऑफ ही लगा देना है। उसके बाद अब आपने I P V एड्रेस ऐड करना है। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, आपने वापस जाना है अपने होस्टिंग पर। होस्टिंग पर आने के बाद यहाँ पे आपने आ जाना DNS जोन एडिटर, ये आपको सभी होस्टिंगर की होस्टिंग के अंदर मिल जाएगा। DNS जोन एडिटर पर क्लिक करेंगे एंड आपने यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले से ही DNS record बहुत सारे बने हुए हैं, लेकिन आपने सभी कॉपी नहीं करने। सिंपल जो मैं आपको बताऊंगा वही सेम एज इट इज़ आपने कॉपी करने। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ए फोर ए रिकॉर्ड्स यहाँ पे पहले से बना हुआ है। तो ये आपने क्या करना है, एडिट पर क्लिक करना है। ये आपने पॉइंट जो है यहाँ पे ये कॉपी कर लेना कंप्लीट। ये कॉपी करने के बाद कैंसिल करेंगे। उसके बाद आपने वापस आना है अपने cloudflare के ऊपर। cloudflare पर आने के बाद आपने IPv6 address के अंदर ये पेस्ट कर देना कोड। पेस्ट करने के बाद आपको और कुछ भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। Same as it is proxy status वगैरह सेम एज इट इज़ रहने देना, इसको एज ए डिफ़ॉल्ट रहने देना, इनको आपको छेड़ने की जरूरत नहीं है। जस्ट आपको ये थ्री स्टेप्स फॉलो करने हैं। ये आपने कंप्लीट ऐड कर लिया। अब आपने सेव पर क्लिक कर देना है। ये हमारे थ्री ऑप्शंस जो हैं वो क्रिएट हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करेंगे एंड आपने यहाँ पे एक ही जगह सेलेक्ट कर लेना है सी नेम। ये सी नेम आपने सेलेक्ट कर लेना है। सी नेम सेलेक्ट करने के बाद आपने नेम के अंदर लिखना है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये आपने same as it is name के अंदर लिख लेना है। उसके बाद टारगेट के अंदर आपने DOMAIN का नाम ही कॉपी करना है। यहाँ पे आपको ये सेम एज इट इज़ नाम मिल जाएगा, ये आपने कंप्लीट कॉपी करना है, लेकिन इसके साथ आपने डब्ल्यू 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 या एच टी टी पी एस नहीं लगाना है। सेम एज इट इज़ जैसे कि मैं पेस्ट करूँ सेम एज इट इज़ आपने पेस्ट करना है। उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। ये हमारा फोर्थ स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। ये आपने सेम इसी तरीके से फॉलो कर लेना है और इसके अलावा कोई चेंजेस नहीं करनी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी नेम भी हमारा ऐड हो चुका है। अब आपने ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करना है। आपने टाइप के अंदर सेलेक्ट कर लेना है एन एस। ये एन एस रिकॉर्ड जो है वो नेम सर्वर्स होते हैं होस्टिंगर के, जो होस्टिंग को कनेक्ट करते हैं आपके cloudflare के साथ। तो यहाँ पे आपने एन एस सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने नेम के अंदर at the rate of select कर लेना है। अब आपको होस्टिंग के नेम सर्वर कहाँ से मिलेंगे, आप न्यू टैब ओपन करना है। यहाँ पे आपने सर्च कर लेना है होस्टिंगर नेम सर्वर्स। जैसे आप सर्च करेंगे आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे साइट मिल जाएगी होस्टिंगर की ही। एंड यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको यहाँ पे होस्टिंगर ही बता देगा कि कौन से नेम सर्वर्स हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, बल्कि आप इन्हीं को कॉपी कर सकते हैं। ये सेम एज इट इज़ सभी के यूज़ होते हैं, तो आप इन्हीं को कॉपी कर सकते हैं। N S one dot N D N S, तो ये आप सारा कंप्लीट कॉपी कर लें। ये एन एस वन आपने यहाँ पे फर्स्ट वाले में पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपने सेव पर क्लिक करना है। टी टी एल जो है इसको आपने ऑटो ही रखना है, इसको एज अ डिफॉल्ट रहने देना है। First N S record add करने के बाद अब आपको सेकंड नेम सर्वर ऐड करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने फर्स्ट नेम सर्वर ऐड कर दिया हुआ है सेम एज इट इज़. अब आपने ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे अब आपने दोबारा से सिलेक्ट करना है एन एस। एन एस सेलेक्ट करने के बाद नेम के अंदर आपने दोबारा से एट द रेट ऑफ लगाना है और उसके बाद आपने सेकंड पॉइंट ये कॉपी कर लेना है एन एस टू। ये अब आपने वापस नेम सर्वर के अंदर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपने सेव पर क्लिक कर देना है, तो ये भी आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। इस तरीके से ये आपने टू एन एस रिकॉर्ड्स बना लेने हैं, उसके बाद वन सी नेम रिकॉर्ड बना लेना है, उसके बाद टू ए रिकॉर्ड बना लेने हैं और यहाँ पे आपने फोर ए रिकॉर्ड्स वाला बना लेना है। तो सेम एज इट इज़ आपने ये सेटअप कर लेना। उसके बाद आपने ऐड रिकॉर्ड पर अगेन क्लिक करना है। यहाँ पे आपने टाइप के अंदर टी एक्स टी सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने नेम के अंदर एट द रेट ऑफ लगाना है। कंटेंट के अंदर क्या पेस्ट करेंगे, आपने hosting पर ही वापस जाना है। यहाँ पे आपको टी एक्स टी रिकॉर्ड वन मिल जाएगा, ये आपने कॉपी कर लेना है। एडिट पर क्लिक करेंगे, जस्ट आपने ये टी एक्स टी वैल्यू कॉपी करनी है और कुछ भी कॉपी करने की जरूरत नहीं है। एंड आपने वापस जाना है cloudflare पे और यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपने सेव पर क्लिक करना है। हमारा सेटअप जो है यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। इस तरीके से बस आपने ये सिक्स पॉइंट्स जो सेवन पॉइंट्स हैं ये आपने याद कर लेने, ये देख लेने हैं। इसका बेशक आप स्क्रीनशॉट ले लें। सेम एज इट इज़ आपने यही फॉलो करना है और इसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये अब हमने ऐड कर लिया। अब जो हमारी वेबसाइट ओपन नहीं हो रही थी, अब हम इसको दोबारा से रीलोड करके चेक करते हैं कि ओपन हो चुकी है या नहीं हुई है। यहाँ पे गाइस अब आप देख सकते हैं हमारी साइट जो है यहाँ पे प्रॉपरली वर्क करना शुरू हो चुकी है और दोबारा से ये रीओपन हो चुकी है। तो इस तरीके से आपने dns record का सेटअप करना है। ये मेथड है सिंपल सा, जो कि इसको मैनुअली आप ऐड कर सकते हैं। आप फर्स्ट टाइम ऐड करेंगे उसके बाद आपको ज़्यादा अच्छे से आइडिया हो जाएगा कि आपने dns record का सेटअप कैसे करना है। बस आपको यही सेवन स्टेप्स जो है फॉलो करने हैं और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती है। आपको ये सेवन स्टेप्स कंप्लीट करने हैं एंड देन आपकी जो वेबसाइट है वो लाइव हो जाएगी। जो भी एरर होगा, वो इशू होगा, वो सॉल्व हो जाएगा। ezoic के साथ अगर आप कनेक्ट कर रहे हैं तो ezoic को सबसे पहले आपने वहाँ से डिसकनेक्ट करना है cloudflare को। उसके बाद पहले यहाँ पे सेटअप कर लेना है। कंप्लीट सेटअप करने के बाद आपने cloudflare को ezoic के अंदर लॉगिन करना है। उससे पहले आपने उसको डिस्कनेक्ट कर लेना है ताकि आप इसका प्रॉपर cloudflare का सेटअप कर सकें। जैसे आपका ये setup same as it is complete हो जाता है, देन आपने ezoic के अंदर इसको लॉगिन करना है। AdSense के लिए भी वर्क कर रहे हैं तो सेम एज इट इज़ ही ये प्रोसेस होता है और यही आपने dns रिकॉर्ड्स क्रिएट करने हैं। देन आपका जो इशू है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। जो भी एरर आ रहा है आपकी वेबसाइट के अंदर, वेबसाइट आपकी ओपन नहीं हो रही है, तो वो इस मेथड से हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स हैं या आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको मजीद इसके बारे में गाइड कर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।